विश्व शांति सेवा चैरिटेबल ट्रस्ट की एक पहल। क्या है हमारी संस्कृति, क्या है हमारा धर्म? आइए समझते हैं धर्म एवं संस्कृति की परिभाषा पूज्य Shri Devkinandan Thakurji के श्रीमुख से।
एक बार सभी दर्शकों को राधे राधे। आज मैं आपसे कुछ, कई लोगों ने प्रश्न किए। काफ़ी लोग कहते हैं कि तुम्हारा भगवान, काफ़ी मीन्स जो सनातन धर्म को जानते नहीं, जिन्होंने सनातन धर्म पढ़ा नहीं है और जिन्होंने जानने की कोशिश भी नहीं की। काफ़ी जगह पर मैंने सुना है कि काफ़ी जो विधर्मी लोग हैं जो हमारे सनातन धर्म को नहीं मानते हैं, वो लोग हमारे छोटे-छोटे बच्चों को झूठ बोल बोल कर भटकाते हैं। कहते हैं कि वो तुम्हारा भगवान कैसा भगवान है जो तुम्हारा ही दिया हुआ खाता है, तुम्हारी मर्जी से सोता है, तुम्हारी मर्जी से उठता है, तुम्हारी मर्जी से सब कुछ करता है। जब तुम्हारा ही दिया हुआ वो खाता है तो तुम्हारे ऊपर मुसीबत पड़ेगी तो वो तुम्हारी मदद कैसे कर सकता है। ये <clears throat> वो लोग हैं जो जानते नहीं हैं मेरे कृष्ण को। ये वो लोग हैं जिन्हें डाउट है मेरे गोविंद पर, क्योंकि उन्होंने गीता पढ़ी नहीं, रामायण पढ़ी नहीं, भागवत पढ़ी नहीं, वेद पढ़े नहीं, शास्त्र पढ़े नहीं। आप पढ़ोगे तो जानोगे मेरे कृष्ण के विषय में, मेरे गोविंद के विषय में आप जानना चाहते हो वो कैसा है। बोले अणो अणियान महितो महियान, छोटा कितना है? बोले उससे छोटा कोई है ही नहीं। वो बड़ा कितना है? बोले उससे बड़ा कोई है ही नहीं। This is my lovely Krishna, this is my God. वो बहुत छोटा भी है और उससे बड़ा कुछ है ही नहीं। वो ऐसा है, छोटे से छोटा है, बड़े से बड़ा है, इसी में उसकी विशेषता है। बहुत से लोग अभी से नहीं, एक बार अकबर ने बीरबल को बुलाया था और बीरबल से कहा कि बीरबल, तुम जिस बुत को पूजते हो, तुम जिस मूर्ति को पूजते हो, तुम जिसे भगवान कहते हो, मैं उस पर यकीन नहीं करता, क्योंकि अगर वो भगवान है तो उसे धरती पर आने की आवश्यकता क्या है? उसे धरती पे नहीं आना चाहिए। वो धरती पे क्यों आता है? उसके तो इशारे से सारे काम हो जाने चाहिए, फिर तुम्हारा भगवान बार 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 क्यों आता है? बीरबल ने कहा, महाराज मैं आपके हर प्रश्न का उत्तर देना चाहता हूं, लेकिन इसमें थोड़ा समय लगेगा, तो कुछ समय बाद दूंगा। बोले ठीक है।
एक दिन बीरबल और अकबर दोनों ही जल विहार करने के लिए जमुना जी में जल विहार करने के लिए गए, तो उनकी सेना भी उनके साथ में थी। तो देखा अंधेरा सा हो गया था, थोड़ा सा शाम ढल रही थी तो अंधेरा हो रहा था। तो बीरबल ने दासी को पहले ही बता दिया था तुम्हें क्या करना है। तो वो दासी राजकुमार को, बहुत राजकुमार बहुत छोटा सा था, दो तीन साल का, तो उस राजकुमार को भी लेके वो दासी वहां पर पहुंची और जमुना में सभी लोग जल विहार कर रहे थे, तो उनकी सेना भी थी। जब अकबर जल विहार करेगा तो सेना की सुरक्षा भी वहां सब रहेगी रहेगी। बीरबल अकबर के साथ ही बैठे थे और सामने बीरबल के वो दासी बैठी हुई थी अकबर के सामने, राजकुमार को गोद में ले रखा था। तो बीरबल से पूछा, भाई तुमने राजकुमार को क्यों बुला लिया? बोले महाराज इसलिए बुला लिया कि आप जल विहार कर रहे हैं तो राजकुमार भी आने वाले समय में इस सियासत के अकबर बनेंगे, बादशाह बनेंगे, तो क्यों ना उनको अभी से जल विहार इत्यादि का, और फिर बालक है अभी स्वस्थ रहेगा, ठीक है, अच्छा है, मैंने सोचा आपके साथ भी थोड़ा टाइम स्पेंड कर सकेगा, इसलिए राजकुमार को बुलाया है। बोले ठीक है। बीरबल जब जमुना जी के बीच में वो ना पहुंची तो धीरे धीरे वो पहुंचे और बीरबल ने देखा और राजकुमार को गोद में उठाया, और जैसे ही राजकुमार को गोद में उठाया तो बीच जमुना में राजकुमार को फेंक दिया। बीच जमुना में, जमुना गहरी है, पानी बहुत गहरा है। और जैसे ही बीरबल, अकबर ने देखा कि बीरबल ने मेरे राजकुमार को फेंक दिया, अकबर ने एक सेकंड गमाए बगैर तुरंत जमुना में छलांग लगा दी और जमुना में छलांग लगाकर उस राजकुमार को जल से बाहर निकाल के लाए। और जब जल से बाहर निकाल कर उसको देखा तो वो राजकुमार नहीं, राजकुमार का बुत था, मतलब पुतला था। तो अकबर को बड़ा गुस्सा आया, बीरबल से पूछा ये क्या क्या करना चाहते हो आप, ये क्या पागलपन है, ये क्यों किया तुमने? राजकुमार का नाम लेके तुमने जमुना में फेंक दिया और मुझे कुदा दिया। बोला नहीं, पागलपन नहीं, ये आपके क्वेश्चन का आंसर है। आपने कहा मैं आपसे एक बात जानना चाहता हूं, यहां पर आपके लोग इतने थे, मैं भी यहां मौजूद था, ये इतने आपके सेवक यहां मौजूद थे, लेकिन जब आपका बेटा, आपको पता चला, आपको नहीं पता था ये पुतला है, आपको पता था ये आपका बेटा है, तो जब आपके बेटे को जमुना में मैंने गिरा दिया तो आपने हम सबको किसी को आज्ञा क्यों नहीं दी, ऑर्डर क्यों नहीं दिया कि जाओ जमुना में से मेरे बेटे को निकाल के लाओ? क्यों आप ही सारे कूद पड़े, क्यों ही आप चले गए, क्यों आप निकालने चले गए? आप ही को, आप तो आप, आप तो बादशाह हैं, आपको तो ऑर्डर करना चाहिए था।
हे बादशाह, आपने मेरे से क्वेश्चन किया था कि तुम्हारा भगवान क्यों आता है। याद रखो, जब गैरों पर मुसीबत होती है तो हम अपने दूतों से काम चलाते हैं, और जब अपनों पे मुसीबत होती है तो तब दूतों को नहीं, हम खुद को भेज देते हैं। जैसे अभी आपने करके दिखाया, ठीक वैसे ही मेरा परमात्मा हम सबको अपना मानता है। वसुधैव कुटुंबकम, मेरा कृष्ण हम सबका है, इसलिए वो किसी और के लिए नहीं, वो हम सब के लिए आता है। वो हमें किसी और के ऊपर नहीं छोड़ता। हे सनातन धर्म को जानने वाले सभी प्रेमियों, आपको इस बात पे गर्व होना चाहिए कि आपका कृष्ण आपको अपना मानता है, आपका ईश्वर आपको अपना मानता है, आपका परमात्मा आपको किसी के हवाले नहीं करता, अपितु वो अपनी गोद में आपको संभाल के रखता है। ये हम सबका सौभाग्य है। जो लोग ये मखौल उड़ाते हैं कि तुम्हारा भगवान स्वयं आता है, भगवान स्वयं खाता है, ऐसा नहीं है। मेरा भगवान तो सबरी के बेर भी खाता है और दुर्योधन के छप्पन भोग भी त्याग देता है। आप नहीं समझ पाओगे कृष्णात् परम किमपि तत्त्वमहं न जाने। कृष्ण के तत्व को, कृष्ण के रहस्य को तुम हाड़ मांस के पुतला क्या जानोगे। तुमने कभी प्रेम नहीं किया, तुमने कभी स्नेह नहीं दिया, तुम कभी कृष्ण को समझ नहीं सकते। समझेगा तो वो जिसने अपने हृदय रूपी पुष्प को भगवान श्री कृष्ण के चरणों में चढ़ा दिया है। तो हे सनातन धर्म प्रेमियों, आप सबको कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी मुश्किल या कोई भी डाउट करने की आवश्यकता नहीं है। आप सिर्फ इतना समझ लीजिए, हरि व्यापक सर्वत्र समाना, ईश्वर सर्वत्र यत्र तत्र व्याप्त है। तो उस कृष्ण में सच्ची निष्ठा रखिए और उनको अपना मानते रहिए। जैसे अकबर अपने बेटे के लिए कूद गया, वैसे ही परमात्मा भी बार बार युग यदा यदा धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारतः, सिर्फ भारत में, अन्यत्र नहीं, सिर्फ भारत में वो बार बार अवतार लेकर आता है धर्म धर्म स्थाप के, धर्म की स्थापना के लिए बार बार आकर हम सबको अपना बनाते हैं। इन्हीं शब्दों के साथ विश्वास रखिए अपने गोविंद पर, कल्याण करेंगे, बेड़ा पार करेंगे, नैया पार लगा देंगे। इन्हीं शब्दों के साथ राधे राधे।
Vishwa Shanti Seva charitable trust के द्वारा चलाए जा रहे सोशल मीडिया से आप सभी भी जुड़ें। यूट्यूब के सब्सक्राइबर बनने के लिए यूट्यूब में टाइप करें देवकी नंदन जी महाराज। फेसबुक पर पूज्य महाराज जी के आधिकारिक पेज को लाइक करने के लिए Devkinandan Thakurji सर्च करें। ट्विटर पर पूज्य महाराज जी को D N underscore Thakur underscore ji follow करें।